हेलो स्टूडेंट्स, आज अपने इस वीडियो में क्लास ट्वेल्थ के कृषि जीव विज्ञान सब्जेक्ट का जो फर्स्ट लेसन है पादपप्रजनन, इसका सातवां पार्ट स्टार्ट करेंगे। यदि आपको इस लेसन के नोट्स चाहिए पीडीएफ की फॉर्म में तो आप जो मेरा व्हाट्सएप नंबर है 9782066122, इस पर मेरे को मैसेज कीजिए, व्हाट्सएप मैसेज कीजिए। मैं आपको एक व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड करूंगा और उसी व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर आपको सभी लेसनों के नोट्स मिल जाएंगे पीडीएफ की फॉर्म में। तो चलिए अपने आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज का अपना मेन टॉपिक है चयन। इससे पहले अपने कुछ वीडियो में संकरण के बारे में पढ़ा था, मतलब अपने संकरण के द्वारा स्वपरागित फसलों में और परपरागित फसलों में कौन-कौन सी नई किस्में तैयार कर सकते हैं, मतलब संकरण की विधियां पढ़ी थी अपने किस्में तैयार करने की। अब अपने पढ़ेंगे चयन के बारे में कि चयन क्या होता है, चयन के कितने प्रकार होते हैं और चयन की कौन-कौन सी ऐसी विधियां हैं जिनके द्वारा अपने स्वपरागित फसलों की और परपरागित फसलों की नई किस्में तैयार कर सकते हैं। तो सबसे पहले अपने इसकी डेफिनेशन पढ़ते हैं कि चयन किसे कहते हैं, कि किसी विविधतापूर्ण पौधों के समूह में से, मान लो ये एक पौधों का समूह है, इसमें काफ़ी सारे पौधे हैं, हजार डेढ़ सौ जितने भी आप मान लो, कि किसी विविधतापूर्ण पौधों के समूह में से वांछित पौधों को छांटकर अलग करना चयन कहलाता है। मान लो यहाँ पर हजार पौधे थे, सभी के लक्षण क्या थे, अलग अलग थे, ठीक है। और अपने क्या करेंगे, इनमें से वांछित पौधे, मतलब जो लक्षण अपने को चाहिए, मतलब अपने को जिस प्रकार का पौधा चाहिए, पौधों के इस समूह में से अपने उस प्रकार का पौधा छांट कर अलग कर लेंगे, तो उसे अपने क्या कहते हैं, चयन कहते हैं। और ये चयन दो प्रकार का होता है, एक तो प्राकृतिक चयन और दूसरा कौन सा होता है, कृत्रिम चयन। प्राकृतिक चयन क्या होता है कि प्रकृति में वे पौधे ही जीवित रहते हैं जो वातावरण के अनुकूल अपने आप को ढाल लेते हैं। मान लो ये एक जंगल था, जंगल के अंदर बहुत प्रकार के प्लांट होते हैं, लेकिन जंगल में क्या है, एक प्राकृतिक वातावरण है, जो जंगल का वातावरण है, जो जंगल का मौसम है, वो चेंज होता रहता है। कभी ज़्यादा बारिश आ जाती है, कभी बारिश पड़ती ही नहीं है, कभी ज़्यादा सर्दी होती है, कभी कम सर्दी होती है, मतलब मनुष्य का किसी भी प्रकार का कंट्रोल नहीं होता। और उस वातावरण को जो पौधे सहन कर लेते हैं वो तो जीवित रह जाते हैं, और जो पौधे नहीं सहन कर पाते वो पौधे क्या हो जाते हैं, उनकी मृत्यु हो जाती है। मतलब कुछ प्रकार के पौधे जीवित रह जाते हैं और कुछ पौधे मर जाते हैं। और इस प्रकार का जो चयन होता है उसे अपने कहते हैं प्राकृतिक चयन, मतलब जो प्रकृति के द्वारा किया जाता है, जो नेचर के द्वारा किया जाता है, उसमें मनुष्य का कोई भी रोल नहीं होता, तो उसे अपने कहते हैं प्राकृतिक चयन। और दूसरा है कृत्रिम चयन, मतलब जब मनुष्य के द्वारा अपनी आवश्यकताओं के अनुरूप पौधों का चयन किया जाता है तो उसे क्या कहते हैं, कृत्रिम चयन। मतलब यहाँ पर हजार पौधे थे और मनुष्य ने अपनी आवश्यकता के अनुरूप उनमें से पौधों का चयन कर लिया। अब मनुष्य की, की कोई भी आवश्यकता हो सकती है, मान लो उसकी आवश्यकता थी कि उसे ऐसा पौधा चाहिए जो उसे लकड़ी प्राप्त कर सके, मतलब उस पौधे से ज़्यादा से ज़्यादा ईंधन प्राप्त हो सके, वो उसे जला सके।
तो उन पौधों को वो सिलेक्ट कर लेगा, बाकी जिन जिन पौधों से लकड़ी कम मिलेगी उन पौधों को वो सिलेक्ट नहीं करेगा, मतलब वो आवश्यकता के अनुरूप पौधों का चयन कर लेगा। तो उसे अपने क्या कहते हैं, कृत्रिम चयन। तो जब मनुष्य के द्वारा पौधों का चयन कर, किया जाता है तो उसे कहते हैं कृत्रिम चयन, और जब प्रकृति के द्वारा पौधों का चयन किया जाता है उसे अपने कहते हैं प्राकृतिक चयन। तो सबसे पहले अपने पढ़ते हैं स्वपरागित फसलों में चयन की विधियां। मतलब दो प्रकार की फसलें होती हैं या दो प्रकार के पौधे होते हैं, मतलब जिनमें स्वपरागण होता है और जिनमें परपरागण होता है। तो सबसे पहले अपने पढ़ते हैं कि स्वपरागित फसलों में चयन के द्वारा अपने कैसे नई किस्में तैयार कर सकते हैं, चयन की विधियां पढ़ते हैं अपने स्वपरागित फसलों के लिए। तो सबसे पहली विधि है समूह चयन। कि समूह चयन क्या होता है कि किसी समुदाय में से एक समान उत्कृष्ट लक्षणों वाले पौधों को छांटना तथा उनके बीजों को मिक्स करना समूह चयन कहलाता है। मतलब ये एक पौधों का समुदाय था, ठीक है, ये मान लो एक खेत है, इसमें ये पौधे हैं, इस प्रकार इस प्रकार खेत में काफी सारे पौधे लगे हुए हैं। फॉर एग्जाम्पल ये अपने प्लांट बना ली, ठीक है। तो ये क्या कह रहा है कि किसी समुदाय में से एक समान उत्कृष्ट लक्षणों वाले पौधों को छांटना और उनके बीजों को मिक्स करना समूह चयन कहलाता है। मतलब ये पौधों का समुदाय था, इन पौधों में से अपने अधिक ऊंचाई वाले पौधों को छांटना है। तो इनमें से अपने उन सभी पौधों को छांटने के जिनकी ऊंचाई क्या है, ज़्यादा है, जिनकी हाइट क्या है, ज़्यादा है। मान लो ये जो प्लांट है, ठीक है, ये जो प्लांट है इनकी हाइट क्या है, इन सभी की हाइट क्या है, ज़्यादा है। तो अपने क्या करेंगे, इन सभी पौधों को अपने सेलेक्ट कर लेंगे और इन पौधों से जो भी अपने को बीज मिलेंगे उन बीजों को अपने क्या कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे। इसी को अपने क्या कहते हैं, समूह चयन कहते हैं। अब अपने इसके चार्ट को समझते हैं कि समूह चयन के द्वारा अपने कैसे एक नई किस्म को तैयार कर सकते हैं। कि प्रथम वर्ष क्या है कि ये मान लो एक खेत है, खेत में पौधे खड़े हैं, इन सभी पौधों में से अपने जो एक समान लक्षण वाले पौधे हैं, जैसे अपने अभी समझा था कि मान लो अपने को ऐसी किस्म तैयार करनी है जिसकी हाइट क्या है, ज़्यादा है, तो इस खेत में से अपने उन सभी पौधों को सिलेक्ट कर लेंगे जिनकी हाइट क्या होती है, ज़्यादा होती है। मतलब इन सभी पौधों की हाइट क्या है, ज़्यादा है, जिनको मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ। इन सभी पौधों को मैंने सेलेक्ट कर लिया और इन सभी के जो बीज हैं, पौधों के जो बीज हैं, उन बीजों को मैं क्या कर लूँगा, मिक्स कर लूँगा और संभाल कर रखूँगा। जैसे ही दूसरा वर्ष आएगा तो दूसरे वर्ष मैं इनको क्या कर दूंगा, खेतों में बो दूंगा। और यहाँ पर कौन सा परीक्षण करूंगा इनका, मैं उपज परीक्षण करूंगा। तो उपज परीक्षण आपको पता ही है, इससे पहले आपने कम से कम सात आठ विधियां पढ़ चुके हैं कि उपज परीक्षण क्या होता है कि ये जो मैंने डब्बे बनाए हुए हैं, ये वाले, ठीक है, यहाँ पर कौन से पौधे अपने उगाए हैं जिनके बीज अपने मिक्स किए थे, ठीक है। और ये कौन से पौधे हैं, ये कौन सी किस्म है, ये कौन सी किस्म है, ये किस्म है मानक किस्म। तो मानक किस्म आप सभी को पता ही है कि अपने कौन सी वैरायटी तैयार कर रहे हैं जिसकी ऊंचाई या जिसकी हाइट क्या होगी, ज़्यादा होगी। तो बाजार में एक पहले से ही एक ऐसी किस्म उपस्थित है जिसकी हाइट क्या है, ज़्यादा है। तो बाजार में जो पहले वाली किस्म है उसे अपने क्या कहते हैं, मानक किस्म। तो उसके साथ अपने तुलनात्मक अध्ययन करते हैं और किस चीज़ का अध्ययन करते हैं, उपज का। तो उसे अपने क्या कहते हैं, उपज परीक्षण। और मैंने आपको बताया हुआ है, ये आपने याद रखना है, पेपरों में पूछा जाता है कि उपज परीक्षण कितने सालों के लिए किया जाता है। तो सभी विधियों में उपज परीक्षण सिर्फ और सिर्फ एक साल के लिए किया जाता है। और अगर यहाँ पर जो अपने वाली वैरायटी है, जो अपने वाले पौधे हैं, इनकी उपज ज़्यादा होती है तो फिर तीन सालों के लिए, मतलब तीसरे, चौथे और पांचवें साल, लगातार तीन सालों के लिए कौन सा परीक्षण किया जाता है, समन्वित उपज परीक्षण। समन्वित उपज परीक्षण मतलब समन्वित उपज परीक्षण में अपने किसका अध्ययन करेंगे, एक तो गुणवत्ता का और दूसरा रोगरोधिता का। गुणवत्ता का मतलब कैसे करेंगे कि मान लो जो अपने वाले पौधे थे इनकी उपज ज़्यादा है, तो यहाँ पर तो अपने फिर क्या कर लिए, जो अपने वाले पौधे थे उनको उगा दिया यहाँ पर। और यहाँ पर फिर कौन सी किस्म है, ये कौन सी किस्म के पौधे हैं, ये है मानक किस्म के पौधे। अब यहाँ पर अपने किस चीज़ का तुलनात्मक अध्ययन करना है, एक तो गुणवत्ता का, कि जो अपने वाले पौधे हैं इनकी उपज तो ज़्यादा है, लेकिन जो इस इन इन जो इन पौधों से अपने को उत्पाद मिलेगा उस उत्पाद की गुणवत्ता कैसी है। मान लो ये सरसों के पौधे हैं तो सरसों का जो उत्पादन तो ज़्यादा है, लेकिन जो सरसों के बीज में जो तेल की मात्रा है वो तेल की मात्रा इनसे ज़्यादा होगी या नहीं होगी। या मान लो अपने कोई दाल की किस्म तैयार कर रहे हैं, मान लो मूंग की, तो मूंग का उत्पादन तो ज़्यादा है, लेकिन जो मूंग के अंदर प्रोटीन होता है वो प्रोटीन इससे ज़्यादा है या नहीं है, तो वो तो होगी गुणवत्ता। और दूसरा होगा रोगरोधिता। तो रोगरोधिता आप सभी को पता ही है कि पौधों की बीमारियों से लड़ने की क्षमता। तो उपज का परीक्षण अपने करते हैं उपज परीक्षण में एक साल के लिए, और फिर अपने करते हैं समन्वित उपज परीक्षण। समन्वित उपज परीक्षण अपने करते हैं तीन सालों के लिए, और इसमें अपने किस चीज़ का अध्ययन करते हैं, एक तो गुणवत्ता का और एक रोगरोधिता का। अब अपने वाली किस्म की उपज तो ज़्यादा थी और फिर अपने किया समन्वित उपज परीक्षण। अगर यहाँ पर ये जो समन्वित उपज परीक्षण में भी अपने वाली जो वैरायटी है वो पास हो जाती है, तो फिर छठे साल जो अपने वाली वैरायटी थी इसका अपने क्या करते हैं, इसके बीजों का अपने करते हैं गुणन, और गुणन करने के बाद उस वैरायटी को अपने बाजार के अंदर लेके आते हैं, मतलब उसे अपने बीज को किसानों को बांट देते हैं। तो इस प्रकार समूह चयन के द्वारा अपने एक नई वैरायटी तैयार कर सकते हैं। फिर आते हैं समूह चयन के गुण। तो ये पाँच सात गुण हैं, इनमें से कोई भी समझाने वाली बात नहीं है, आसान से है कि पहला पॉइंट क्या है कि समूह चयन द्वारा विकसित किस्में अपेक्षाकृत अधिक अनुकूल होती हैं, मतलब वो किसी भी वातावरण में बोई जा सकती हैं। यदि एकदम वातावरण चेंज हो जाएगा, मतलब बारिश ना आएगी या ज़्यादा बारिश आ जाएगी, मान लो ज़्यादा गर्मी है या ज़्यादा सर्दी है, तो वो किसी भी प्रकार के वातावरण को वो सहन कर लेते हैं, मतलब अधिक अनुकूल होते हैं वो वातावरण के प्रति। दूसरा पॉइंट क्या है कि इस विधि द्वारा विकसित किस्मों में अनुवांशिक विविधता उपस्थित होती है, मतलब जो अपने नई किस्म तैयार करेंगे उस नई किस्म में विविधता पाई जाएगी, मतलब सभी पौधे एक जैसे नहीं होंगे, उनमें थोड़ी बहुत विविधता पाई जाएगी। अतः इन किस्मों में चयन द्वारा पुनः सुधार किया जा सकता है, मतलब समूह चयन के द्वारा जो अपने एक किस्म तैयार करेंगे पुनः उसमें सुधार किया जा सकता है। थर्ड क्या है कि ये सबसे सरल विधि है, मतलब जो किसान है, किसान भी इस विधि के द्वारा एक किस्म तैयार कर सकता है, सबसे आसान विधि है ये। फिर फोर्थ पॉइंट क्या है कि इस विधि द्वारा शुद्ध वंशकर्म किस्मों का शुद्धिकरण किया जा सकता है। तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आपकी बुक में दिया हुआ है, आप याद रखना है तो रख सकते हो, लेकिन ये इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है। तो पहले अपने पढ़े थे समूह चयन के गुण, अब अपने पढ़ते हैं समूह चयन के दोष। तो सबसे पहला पॉइंट क्या है कि इस विधि से विकसित किस्मों में समरूपता का अभाव होता है, मतलब जो अपने गुण पाया पढ़ा था कि इसमें अनुवांशिक विविधता पाई जाती है, तो वही इसका एक दोष है कि इसमें पौधों में समरूपता नहीं होती, मतलब इसमें विविधता पाई जाती है, सभी पौधे एक जैसे नहीं होते। दूसरा पॉइंट है संतति परीक्षण न करने के कारण चयन किए गए पौधों का वास्तविक मूल्यांकन नहीं हो पाता, मतलब शुरू में जो अपने पौधे सेलेक्ट किए थे उनका अपने बाद में कोई भी संतति परीक्षण नहीं किया, जो अपने पौधे छांटे थे उन पौधों के अपने बीजों को मिक्स किया था और सीधा का सीधा ही अपने क्या किया था, उपज परीक्षण कर लिया था। उन संततियों की अपने या उन बीजों से अपने एकल पादप संततियां नहीं उगाई थी। तो संतति परीक्षण न होने के कारण, सीधा ही उपज परीक्षण कर लेने के कारण उनका वास्तविक मूल्यांकन नहीं हो पाता। थर्ड पॉइंट है कि बीज प्रमाणीकरण के लिए इस विधि द्वारा विकसित किस्मों की पहचान मुश्किल होती है, क्योंकि इस विधि द्वारा जो अपने किस्म तैयार करेंगे उस किस्म के जो पौधे होंगे उनमें विविधता पाई जाएगी, समरूपता नहीं पाई जाएगी, मतलब कोई पौधा किस प्रकार का होगा, कोई पौधा अलग प्रकार का होगा। तो जब सभी पौधे अलग अलग होंगे उनमें विविधता पाई जाएगी तो उसे अपने एक प्रॉपर किस्म नहीं कह सकते। तो बीज प्रमाणीकरण के लिए इस विधि द्वारा किस विकसित किस्मों की पहचान मुश्किल होती है। और लास्ट पॉइंट है कि इस विधि से सुधार के लिए मूल समष्टि में अनुवांशिक विविधता उपस्थित होना अनिवार्य होता है, मतलब जो स्टार्टिंग में अपने प्लांट सेलेक्ट किए थे उन पौधों में विविधता होना आवश्यक होता है। कि इस विधि से सुधार के लिए जो मूल समष्टि थी में अनुवांशिक विविधता उपस्थित होना अनिवार्य होता है कि स्टार्टिंग में यदि पौधों के अंदर विविधता नहीं होगी तो इस विधि के द्वारा अपने एक नई किस्म तैयार नहीं कर सकते। यहाँ पर पौधों में विविधता होना अति आवश्यक है। समूह चयन के बाद दूसरी विधि है शुद्ध वंशकर्म चयन विधि या pure line selection. तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट विधि है ये चयन की, शुद्ध वंशकर्म चयन, कि किसी स्वपरागित प्रजाति के पूर्णतः समयुग्मज पौधों की संततियों को शुद्ध वंशक्रम कहते हैं। कि मान लो कोई स्वपरागित पौधे हैं या स्वपरागित कोई फसल थी, इसके जो पौधे हैं, इन पौधों की जो संततियां होंगी जो क्या होंगी, समयुग्मज होंगी, मतलब इस प्रकार की होंगी, सभी इस प्रकार की होंगी, या इस प्रकार की कोई किस्म होगी या कोई इस प्रकार की किस्म होगी। मतलब वो क्या होंगे, सभी के सभी पौधे क्या होंगे, समयुग्मजी होंगे। मतलब उस किस्म के अंदर जो सभी पौधे होंगे उन उन पौधों के जो लक्षण है वो सभी के सभी क्या होंगे, एक जैसे होंगे। तो उसे अपने क्या कहते हैं, शुद्ध वंशक्रम कहते हैं। मतलब इसमें यहाँ पर कोई भी विविधता नहीं पाई जाएगी। तो किसी भी शुद्ध वंशक्रम के सभी पौधों का जीन प्रारूप क्या होता है, एक समान होता है। मतलब ये अपने क्या बनाया था, जीन प्रारूप बनाया था कि शुद्ध वंशक्रम चयन के द्वारा जो अपने किस्म तैयार करेंगे उस किस्म के जो सभी पौधे हैं उन सभी पौधों का जो जीन प्रारूप है वो जीन प्रारूप क्या होगा, एक जैसा ही होगा, अलग अलग नहीं होगा। तो जब जीन प्रारूप एक जैसा होगा तो सभी पौधों का जो लक्षण प्रारूप है, मतलब सभी पौधों के जो लक्षण है वो भी क्या होंगे, एक जैसे होंगे। लेकिन फिर ये क्या कहता है कि जब जीन प्रारूप एक समान है तो लक्षण प्रारूप भी क्या होगा, एक जैसा होगा। लेकिन ये क्या कहता है कि परिणाम स्वरूप उनके लक्षण प्रारूप में जो उपस्थित विविधता है वो वंशागत न होकर केवल वातावरण के कारण होती है। कि जो सभी पौधों का जो जीन प्रारूप है वो जीन प्रारूप तो क्या है, एक जैसा है। ठीक है, यदि ये कहता है कि बाई चांस फिर भी इन पौधों का जो लक्षण प्रारूप है वो अलग हो जाए, मान लो सभी पौधे कैसे होने चाहिए थे, लंबे होने चाहिए थे, लेकिन यदि कोई पौधा बीच में बौना आ भी जाए तो वो किसके कारण हुआ है, वो हुआ है वातावरण के कारण, ना कि जीन प्रारूप के कारण। अब अपने जो शुद्ध वंशक्रम विधि का चार्ट है उस चार्ट को समझते हैं कि प्रथम वर्ष क्या करेंगे, अपने जो खेत में पौधे होंगे उन पौधों में से अपने जो उत्तम लक्षणों वाले पौधे हैं, जो वांछित लक्षणों वाले पौधे हैं, उनको अपने क्या कर लेंगे, छांट कर अलग कर लेंगे। ठीक है, तो मान लो इन सभी पौधों में से आपने इन पौधों को छांट लिया और फिर क्या करेंगे, यहाँ पर अपने इनके बीजों को आपने मिक्स नहीं करना है, इनके बीजों को आपने रखना है अलग अलग। समूह चयन में आपने जो पौधे छांटे थे उनके बीजों को आपने मिक्स किया था, यहाँ पर आपने इनके बीजों को मिक्स नहीं करना है, इनके बीजों को रखना है आपने अलग अलग। क्यों रखना है, क्योंकि दूसरे वर्ष इनके बीजों से आपने उगाएंगे एकल पादप संततियां, मतलब एक क्यारी के अंदर एक ही पौधे की संततियां उगाएंगे। तो दूसरे वर्ष अपने क्या करेंगे, एकल पादप संततियां उगाते हैं। ठीक है, फिर अपने क्या करेंगे, इनमें से वांछित लक्षणों वाले पौधों को अपने चयन कर लेंगे। मान लो इस क्यारी के अंदर ये पौधे थे तो इन पौधों में से भी अपने उन पौधों का चयन करेंगे जिनमें जो वांछित लक्षण हैं वो उपस्थित हैं। तो सभी क्यारियों में से अपने वांछित लक्षणों वाले पौधों का अपने चयन कर लेंगे और उनके बीजों को अब अपने क्या कर देंगे, उनके बीजों को अपने मिक्स कर देंगे। और तीसरे साल अपने क्या करेंगे, प्रारंभिक प्रारंभिक उपज परीक्षण करेंगे। प्रारंभिक उपज परीक्षण कि यहाँ पर तो अपने वाले पौधे हैं जिनके बीजों को आपने मिक्स किया था, उनको अपने यहाँ पर उगा दिया, और यहाँ पर कौन से पौधे हैं जो मानक किस्म के पौधे हैं, और इनका अपने तुलनात्मक अध्ययन किया, और अध्ययन किस चीज़ का करना है, उपज का। अब यहाँ पर यदि जो अपने वाले पौधे हैं इनकी उपज ज़्यादा होती है तो फिर अपने क्या करेंगे, लगातार तीन सालों के लिए अपने कौन सा परीक्षण करेंगे, समन्वित उपज परीक्षण। और समन्वित उपज परीक्षण में अपने किन बातों का अध्ययन करते हैं, एक तो उत्पाद की गुणवत्ता का और एक पौधों की रोग रोधिता क्षमता का। अब यदि समन्वित उपज परीक्षण में भी जो अपने वाले पौधे हैं ये पास हो जाते हैं, लगातार तीन साल अपने वाले पौधे पास हो जाते हैं, तो फिर अपने सातवें साल क्या करते हैं कि जो अपने वाले पौधे थे इनके बीजों का अपने गुणन करते हैं और गुणन करने के बाद उसे अपने किसानों में बांट देते हैं। तो ये आसान सी विधि थी, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट विधि है। तो इस प्रकार अपने शुद्ध वंशक्रम चयन विधि के द्वारा फसलों की नई किस्में तैयार कर सकते हैं। और कौन सी फसलों की, स्वपरागित फसलों की। तो ये आपने याद रखना है कि जो शुद्ध वंशक्रम चयन विधि है ये कौन सी फसलों के लिए है, स्वपरागित फसलों के लिए। नेक्स्ट आता है शुद्ध वंशक्रम चयन के गुण। कि सबसे पहला गुण क्या है कि किसी विविधतापूर्ण समष्टि में सर्वाधिक सुधार किया जा सकता है। मतलब शुरू के अंदर अपने पास कैसे पौधे थे कि जिनके लक्षण अलग-अलग थे, मतलब वहां पर क्या थी, बहुत सारी विविधता थी। लेकिन इस विधि के द्वारा सर्वाधिक सुधार किया जा सकता है। जो किस्म तैयार होगी उनमें बिल्कुल भी विविधता नहीं पाई जाएगी, मतलब सभी पौधों में समरूपता पाई जाएगी, सभी पौधे एक जैसे होंगे। दूसरा पॉइंट क्या है, अनुवांशिक विविधता का पूर्ण अभाव होता है। मतलब इस विधि के द्वारा जो किस्म तैयार होगी उस किस्म के जो बीज होंगे या उस किस्म के जो पौधे होंगे उन सभी का जो जीन प्रारूप है वो जीन प्रारूप एक जैसा होगा, मतलब अनुवांशिक विविधता नहीं पाई जाएगी, उनका पूर्ण अभाव होगा। तीसरा पॉइंट क्या है कि विकसित किस्मों का बीज प्रमाणीकरण के लिए या विकसित किस्मों को बीज प्रमाणीकरण के लिए पहचानना आसान होता है, क्योंकि उनमें अनुवांशिक विविधता एब्सेंट है, सभी पौधे एक जैसे हैं, तो इसलिए बीज प्रमाणीकरण के लिए उन पौधों को या उन किस्मों को पहचानना आसान होता है।